नमस्कार बच्चों, हमने आगे के वीडियो में वर्णमाला में झ वर्ण का परिचय किया। आज हम झ वर्ण के बारे में पढ़ेंगे। झ वर्ण की लिखावट और ज से शुरू होने वाले शब्दों को पहचानेंगे। उसके बाद हम ज वर्ण को लिखने का भी अभ्यास करेंगे और एक्सरसाइज भी करेंगे। यहाँ चित्र में आप देख सकते हो ज से झरना। ज वर्ण का अंग्रेजी लेटर जे एच ए होता है। ज वर्ण को आपकी नोटबुक में लिखना है। दूसरे चित्र में आपको ज के अंदर रंग भरना है। कलर द लेटर, उसके अंदर आपको रंग भरना है। तीसरे चित्र में आप देख सकते हो कि जिस दिशा में तीर आगे जाता है वैसे आपको पेंसिल से ज लिखना है। यहाँ step by step one two three four five six seven number लिखा है। वैसे बिंदुओं को जोड़कर ज लिखना है। अब आगे की एक्सरसाइज समझेंगे। पढ़ो और लिखो, रीड एंड राइट। उसमें बिंदुओं को जोड़कर ज लिखना है और उसके बाद आपको बिंदुओं के बिना ज अपने आप लिखना है, जैसे मैं लिख रही हूँ। अब आगे की एक्सरसाइज देखते हैं। ज पहचान कर गोल सर्कल बनाओ। इन सर्कल ज। ज को पहचानना है और ज को ढूंढकर उसके ऊपर गोल सर्कल करना है। बच्चों, फर्स्ट लाइन में तीन ज है तो उसके ऊपर गोल सर्कल बनाना है, जैसे मैं कर रही हूँ।
दूसरी लाइन में दो ज है तो उसके ऊपर गोल सर्कल बनाना है, जैसे मैं कर रही हूँ। तो बच्चों, समझ में आ रहा है ना? अब आगे की एक्सरसाइज पढ़ेंगे। ज के नीचे रेखा खींचो, अंडरलाइन ज। तो बच्चों, यहाँ अलग अलग शब्द लिखे हैं, जिसमें ज वर्ण भी शामिल है। तो उसको पहचानो और ज के नीचे रेखा खींच खींचो। पहला शब्द है झरना, तो ज के नीचे रेखा करनी है। दूसरा शब्द है जरोखा, तो ज के नीचे अंडरलाइन करनी है। आगे का शब्द है झूला, तो ज के नीचे अंडरलाइन करनी है। आगे का शब्द है झपट, तो ज के नीचे अंडरलाइन करनी है। आगे का शब्द है जमजम, तो दो दो ज है तो उसके ऊपर अंडरलाइन करनी है। आगे का शब्द है झलक, तो उसके ऊपर अंडरलाइन करनी है। अब आगे की एक्सरसाइज देखते हैं। ज से अलग वर्ण पर क्रॉस करो। Cross the letter other than ज। बॉक्स में अलग अलग वर्ण लिखे हैं, उसमें से ज से अलग वर्ण के ऊपर क्रॉस करना है। जैसे ब, ख, स, झ, ज जहाज नो ज, च, ज्ञ, ई, क्ष। तो वो सा, ये सारे वर्ण ज से अलग है तो उस पर क्रॉस करना है। तो बच्चों, मज़ा आ रहा है ना? अब आगे की एक्सरसाइज पढ़ेंगे। ज को ज से शुरू होने वाले चित्रों से जोड़ो। जॉइन ज with the picture which begin with the letter ज। चित्र में आप देख सकते हो कि बीच में ज लिखा हुआ है। सर्कल में ज से शुरू होने वाले कुछ शब्द दिए गए हैं और दूसरे वर्ण से शुरू होने वाले चित्र शब्द भी है। तो आपको उसमें से ज से शुरू होने वाले शब्द को ज से जोड़ना है, जैसे कि झरोखा, जलरी, झंडा, झरना। यह चार शब्दों को बीच में बड़े ज से लाइन करके जोड़ना है, जैसे मैंने की है। अब आगे की एक्सरसाइज, पढ़ो और लिखो। रीड एंड राइट। यहाँ पहला चित्र झंडा का है, उसका शब्द पहली बार पूरा लिखा हुआ है। दूसरी बार ज के ज को आप डॉट लाइन करके पूर्ण करना है और तीसरी बार ज को अपने आप लिखना है और शब्द पूर्ण करना है, जैसे मैं लिख रही हूँ। अब आगे का शब्द है झरोखा, तो ज लिखना है। आगे का चित्र है झरना, तो उसमें ज लिखना है। आगे का चित्र है जलरी, तो उसमें ज लिखना है। अब आगे की एक्सरसाइज देखते हैं। शब्दों में से ज पहचान कर गोल सर्कल बनाओ। इन सर्कल ज इन द वर्ड्स. नीचे दिए गए अलग अलग शब्दों में से ज के ऊपर गोल सर्कल करना है, जैसे झटका, फुलझड़ी, झटपट, समझ। उसमें से ज पहचान कर गोल सर्कल बनाना है, जैसे मैं कर रही हूँ। तो बच्चों समझ में आया ना? तो ये सभी एक्सरसाइज की पीडीएफ आपको मैं भेजूंगी, तो आपको नोटबुक में ठीक से लिखना है और झ का अभ्यास अच्छी तरह से करना है। दूसरे वीडियो में मिलेंगे, तब दूसरा वर्ण ट को पहचानना लिखना सीखेंगे। धन्यवाद।